Hello friend, welcome to my second channel. इस चैनल पर मैं लेके आया हूँ आपके लिए Kendriya Vidyalaya का क्लास थर्ड का हिंदी का ये question paper. ये जो question paper है क्लास थर्ड की हिंदी विषय का है, जिसे आप यूज़ कर सकते हो अपने Annual Exam की PREPARATION के लिए। ये जो एग्ज़ाम है आपका रिटन एग्ज़ाम, ये 40 मार्क्स का होने वाला है। 20 मार्क्स का आपका ऑरल टेस्ट और 20 मार्क्स का आपका एमडीपी का असाइनमेंट और 40 मार्क्स का ये रिटन एग्ज़ाम, यानी कि टोटल आपकी Annual Exam की जो वेटेज है वो 80 मार्क्स की है। ठीक है, अब इस रिटन एग्ज़ाम को यानी 40 मार्क्स के इस पूरे पेपर को मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, जिसमें 5 नंबर का पोर्शन आपका पठन का आएगा, 5 नंबर का आपका पोर्शन आपका लेखन का आएगा, 10 नंबर का आपका व्याकरण आएगा, 5 नंबर का पोर्शन आपका सृजनात्मक लेखन का होगा, उसके बाद 5 नंबर का पोर्शन आपका वर्तनी यानी स्पेलिंग का होगा और 5 नंबर का पोर्शन आपका सुलेख का होगा और लास्ट में आपकी शब्दावली यानी शब्दकोश चेक किया जाएगा और इन सबको मिला करके ये 40 नंबर का पेपर आपका होने वाला है। तो जैसे आपको question paper मिलता है, सबसे पहले आप अपनी डिटेल फिल करेंगे। उसके बाद सबसे पहला पोर्शन जो कि पठन का है, ठीक है, इसमें एक गद्यांश आपको दिया जाएगा जिसे आपको पढ़ने के लिए बोला जाएगा और उसके आधार पे प्रश्नों के उत्तर लिखने होंगे। जैसे पढ़ते हैं इसे, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के सही उत्तर चुनिए। जैसे ये गद्यांश यहाँ शुरू हो रहा है, एक शेर किसान के पास आया, शेर ने उससे कहा अपना बैल मुझे दे दे, नहीं तो मैं तुझे खा जाऊंगा। किसान ने कहा तू यहीं रुक, मैं घर जाकर अपनी गाय लेकर आता हूँ। यह बात उसने अपनी बीवी बित्तो को बताई। बित्तो ने उससे कहा अगर गाय चली गई तो बच्चों को, बच्चों के लिए दूध नहीं। बित्ते, बित्तो खेत पर जाकर चिल्लाने लगी। किसान सुना और 4 शेरों को फंस रखा, फंस रखा था, यहाँ तो एक ही है। सो शेर यह सुनकर भाग गया। बित्तो ने अपनी गाय और बैल की जान बचा ली। यानी इस गद्यांश के अंदर हमने किसान और शेर की बातचीत जानी और किसान की बीवी जो कि बित्तो है उसके बारे में भी जाना कि उसने शेर को भगाने के लिए शोर मचाया और अपने गाय को और अपने बैल को दोनों की जान उसने बचा दी। तो इस गद्यांश के आधार पर आपके लिए प्रश्न है। जैसे ये पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, इसमें आपसे पूछा जा रहा है किसान के पास कौन आया था। तो आप लोग जानते हो किसान के पास शेर आया था, तो ये सही उत्तर होगा, इस पर आप टिक लगा दोगे। दूसरा प्रश्न आपके लिए है, शेर ने किसान से क्या कहा? शेर ने कहा कि मुझे अपना बैल दे दो, नहीं तो मैं तुम्हें खा जाऊंगा। तो यानी कि ये वाला जो उत्तर आपको दे रखा है ई में, इस पर आप टिक लगा देंगे। तीसरा प्रश्न है, बित्तो ने किसकी जान बचा ली? उसने गाय की और बैल की दोनों की उसने जान बचा ली थी। किसान की बीवी का नाम क्या था? तो हम लोग लोगों ने जो गद्यांश में पढ़ा उसकी पत्नी का यानी बीवी का नाम था बित्तो।
और पांचवें प्रश्न में आपसे पूछा जा रहा है, बित्तो ने अपनी गाय और बैल की जान बचा ली। इस वाक्य संज्ञा में, इस वाक्य में संज्ञा शब्द क्या है, इसे पहचानने के लिए बोला जा रहा है। तो बित्तो यहाँ पे क्या है, किसी का नाम है, तो इस पर हम टिक लगा देंगे क्योंकि ये संज्ञा शब्द है। अब ये तो बात रही आपने गद्यांश से उत्तर दे दिए। इसके अलावा जो आपकी कहानी और कविता जो किताब में आप पढ़ते हो उसमें से भी प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे लेखन वाले इस हेडिंग के अंदर। जैसे पहला प्रश्न है कि अवंती ने कपड़े को क्यों अलमारी में बंद कर दिया? क्योंकि जो सेठ था वो कह रहा था कि पैसे मुझसे कभी लेना, मतलब पैसे नहीं देना चाह रहा था, टाल मटोल कर रहा था। तो उसने भी कहा ठीक है कि सप्ताह के सातों दिन छोड़ करके आठवां दिन जब आ जाए तो दे देना, और उसने अलमारी में कपड़े को रख दिया था। यानी कि उस सेठ को कपड़ा ना देने के लिए अवंती ने कपड़े को अलमारी में बंद करके रख दिया था। तो ये आप अपने उत्तर में लिख सकते हैं। अब देखो दूसरा प्रश्न ये कि शिवदास ने गुरुजी की थैली देखकर अपनी गाड़ी क्यों दे दी? जो शिवदास था, देखा उन्होंने कि गुरुजी गेहूं पिसवाने जा रहे थे, तो उन्होंने उनकी मदद करने के लिए अपनी साइकिल यानी अपनी गाड़ी को उन्हें दे दिया ताकि उन्हें सर पर उठा करके गेहूं को ना ले जाना पड़े। उनकी मदद करने के लिए उन्होंने अपनी गाड़ी यानी अपनी साइकिल को दे दी थी। तो इसे आप अपने उत्तर में लिख सकते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है कि काबुली वाला कहाँ बैठकर मिर्ची खाने लगा? तो आप लोग जानते हो पेड़ के नीचे बैठकर वो मिर्ची खा रहा था, तो आप ये अपने उत्तर में लिख सकते हैं। तो इस तरह से पाँच नंबर का ये पूरा पोर्शन था। देखो जहाँ पे दो नंबर का प्रश्न है उसमें आपको दो वाक्य में उत्तर लिखना है, और जहाँ आपका एक नंबर का प्रश्न है वहाँ आप एक वाक्य में उत्तर लिखेंगे। ठीक है, चलिए अब देखते हैं व्याकरण वाला पोर्शन। ठीक है, तो जैसे इसके अंदर पहला प्रश्न है लिंग बदलकर लिखो। शेर, शेर का हम लोग क्या लिख सकते हैं? शेरनी लिख सकते हैं। राजा का क्या लिख सकते हैं? रानी लिख सकते हैं। तो इस तरह से आप अपना उत्तर लिख लेंगे। नीचे लिखे वाक्यों में खाली जगह भरें, जैसे में और को में से आपको सही शब्द लिखना है। धूप में बैठकर ढोकला खाया, ठीक है, तो यहाँ पे में शब्द आप लिख सकते हैं। उसके बाद पहाड़ी गांवों में अक्सर बाघ, खालिस्तान खतरा, बाघ का, ठीक है, बाघ का खतरा बना रहता है। तो में और का में से का आपने लिख लिया यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे है वचन बदलो, यानी एक वचन का बहुवचन करना है। पत्ता है तो पत्ता का आप क्या लिख सकते हो? पत्ते लिख सकते हो आप लोग। चटाई, चटाई का क्या लिख सकते हो? चटाइयां लिख सकते हो, है ना, चटाइयां, ठीक है, तो आप यहाँ पे चटाइयां लिख सकते हो अपने उत्तर में। उसके बाद चौथा प्रश्न है, अवंती ने सेठ का मनसूब भांप लिया। इस वाक्य में संज्ञा को छांटने के लिए बोला जा रहा है। तो यहाँ जो अवंती है ये किसी का नाम है, तो ये क्या हो जाएगा आपका? संज्ञा शब्द हो जाएगा। बस आपको ये छांट करके अपने उत्तर में लिख देना है। विलोम शब्द लिखने के लिए बोला जा रहा है। रात का आप लोग जानते ही हैं, रात का विलोम शब्द क्या होता है? दिन होता है। अच्छा का क्या होता है? अच्छा का बुरा भी होता है, गंदा भी होता है। तो हम लोग यहाँ अच्छा लिखा है तो हम लोग क्या लिख लेंगे? बुरा लिख लेते हैं इसके उत्तर में।
अच्छा, उसके बाद है शब्द से वाक्य बनाए, जैसे साइकिल है, अब इससे आप वाक्य बना सकते हो, मैं साइकिल चलाकर विद्यालय जाता हूँ, मैं साइकिल चलाकर खेलने जाता हूँ। तो आप वाक्य बना सकते हो कि मैं साइकिल, ठीक है, आप बना सकते हो मैं साइकिल चलाना जानता हूँ, ये भी लिख सकते हो, ठीक है। तो आप एक तरह से वाक्य बनाने के लिए आपको बोला गया है, तो आप वाक्य बना सकते हो कि मैं साइकिल चलाना जानता हूँ, या कुछ और भी वाक्य आप साइकिल को ध्यान में रख करके साइकिल शब्द का प्रयोग करके आपको वाक्य बनाने के लिए बोला जा रहा है, ठीक है। इसके बाद अगला है आपके लिए सृजनात्मक लेखन का, जिसमें प्रश्न है आपके लिए कि तुम्हें अगर पेड़ लगाना हो तो तुम कौन सा पेड़ लगाओगी। अब देखो लड़कियों के हिसाब से है लगाओगी, लड़कों के लिए क्या है लगाओगे कर लेंगे थोड़ा सा, ठीक है। तुम वही पेड़ क्यों लगाना चाहोगी, तो लड़के क्या कर लेंगे यहाँ चाहोगे, ठीक है। पांच वाक्यों में लिखिए। अब देखिए जैसे इस प्रश्न में आपको बोला गया कि आपको पांच वाक्यों में बताना है, तो सबसे पहले आप बताएंगे आप कौन सा पेड़ लगाना चाहते हैं, यानी कि पहले आप क्या करेंगे पेड़ का नाम लिखेंगे, ठीक है। पेड़ का जो भी नाम होगा आप नाम लिखेंगे कि मैं पेड़ इस पेड़ इस पेड़ को लगाना चाहता हूँ या लगाना चाहती हूँ, पेड़ का नाम हो जाएगा। उसके बाद उस पेड़ के बारे में लिखेंगे और कैसे लगाओगे, कहाँ लगाओगे, ये सारी चीज़ें आप अपने उत्तर में लिखेंगे। कुल मिला के यहाँ आपको पांच वाक्यों में अपना उत्तर लिखना है, जिसमें आप पेड़ जैसे नीम का पौधा हो सकता है, आम का पेड़ हो सकता है, या जो भी आप लगाना चाहते हो उस पर नाम लिखोगे, कैसे लगाओगे, कहाँ लगाओगे, ये सारी बातें आप लिखोगे पांच वाक्यों में, ठीक है। तब जा करके आपको ये पूरे पांच नंबर मिल जाएंगे। इसके बाद अगला है आपके लिए वर्तनी वाला पोर्शन, जिसके अंदर आपको बोला जा रहा है कि निम्नलिखित चित्रों के आधार पर पत्तियों के नाम लिखिए। जैसे ये पत्तियां दे रखी है आपको, इन पत्तियों के नाम, जैसे केले का पत्ता है तो आप लिख सकते हो केले का पत्ता, ठीक है। इसी तरह से बाकी जो भी चित्र आपको दे रखा है, हाँ, इन सब पत्तियों के बारे में और उसके बाद ये से ये बाघ के बारे में, चश्मे के बारे में, इन सब के बारे में आपको लिखना है। एक एक वाक्य बना के अगर आप लिख देंगे, सभी के पांचों के लिख देंगे तो आपको पांच नंबर यहाँ मिल जाएगा। यानी कि आपको चित्र देखकर चित्र के आधार पर अपने उत्तर लिखना है। अच्छा, उसके बाद अगला है आपके लिए सुलेख वाला पोर्शन। तो सुलेख वाले पोर्शन में क्या है कि आपको जो भी ये गद्यांश दे रखा है इसको दोबारा से पढ़ करके अच्छी हैंडराइटिंग में, यानी सुंदर लेख में आपको इसके लिखना है, ताकि कोई गलती ना करोगे तो आपको ये पूरे नंबर मिल जाएंगे पाँच के पाँच, ठीक है। मात्राओं की गलती नहीं करनी है और साफ सुथरा लिखना है एकदम बिल्कुल, ठीक है। अच्छा, उसके बाद लास्ट में है आपके question paper के अंदर शब्दावली वाला पोर्शन, ये भी पाँच नंबर का है, जिसमें पहला प्रश्न है किसे क्या कहते हैं। जैसे ये है पहला कि काबुल में रहने वाला, तो उसको हम क्या बोलते हैं, जैसे काबुली वाला बोलते हैं। हम लोगों ने किताब में भी पढ़ा था, काबुल में रहने वाले लोगों को क्या बोलते हैं, काबुली वाला बोल देते हैं। और कश्मीर में रहने वाले को हम क्या बोल देते हैं, कश्मीरी बोलते हैं। कश्मीर वाला भी नहीं बोलते, कश्मीरी बोल देते हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अगला प्रश्न है जिसमें आपको बोला जा रहा है तुक वाले शब्द पर गोला लगाओ। जैसे पानी न, पानी का क्या लिखा है इन्होंने, नामी, बना नहीं भी कुछ ठीक से। जैसे दादा दादी दादा, हाँ भाई ये तो बिल्कुल सही से बन गया है, ठीक है। फल, फल और चेला नहीं बना भाई, ठीक है। नाम और काम, हाँ ये बन गया भाई। अब देखो बोली बोली चोला नहीं बना भाई, रानी नामी ये कुछ बन गया भाई। तो इस तरह से आपको तुक वाले शब्द पे गोला लगाने के लिए बोला गया था, तो गोला ऐसा गोला लगा दोगे तो आपका ये उत्तर पूरा हो जाएगा। यानी कि क्लास थर्ड की हिंदी का मैंने आपको ये सारा पेपर एक्सप्लेन कर दिया, जिसे आप घर पे बैठ करके आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करेंगे तो आप एग्जाम में भी अच्छे मार्क्स ले पाएंगे, ठीक है। चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि ऐसी और वीडियो मैं आपके लिए चैनल पर ला सकूं। क्लास थर्ड के सारे सब्जेक्ट की वीडियो मैंने आपके लिए इस चैनल पर यानी MrKrishnaShah जो कि मेरे नाम से ही है, इस पर अपलोड कर दिया है। आप सारी वीडियो देख सकते हैं और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए। इसके अलावा मेरा जो मेन चैनल है FRIENDS@PREPARATION, उस चैनल पर भी मैंने पहले ही आपके लिए वीडियो अपलोड कर रखा है। वहाँ प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके Annual Exam प्लेलिस्ट में आप सारी वीडियो देख सकते हैं। इसलिए FRIENDS@PREPARATION चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हो तो आप लोग मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो। मेरी आईडी है @MrKrishnaShah, जहाँ आप मैसेज करके अपने डाउट्स मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। तो thanks for watching, bye bye.